नमस्कार, Bihari news में आपका स्वागत है। पूरे देश के साथ साथ बिहार में भी कोरोना संक्रमण ने इस कदर अपना पैर पसार लिया है कि हालात बद से बदतर होते जा रहे हैं। दिन प्रतिदिन संक्रमण की बढ़ती समस्या और पीड़ित लोगों की हालत दिल दहलाने वाली है। इस तरह कोरोना संक्रमण और मृत्यु दर में लगातार इजाफा देखने को मिल रहा है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से बीते दिन के पिछले 24 घंटे में जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार बिहार में कुल छह नए मामले जुड़े हैं, जिसके बाद प्रभावितों की संख्या तीन लाख सात हजार पाँच सौ सत्तावन पर पहुंच गई है। वहीं सबसे ज़्यादा प्रभावित टॉप तीन जिलों की बात करें तो पटना में तेरह मामले सामने आए हैं। इसके साथ ही गया में 590 और मुजफ्फरपुर में तीन सौ तिरानवे मामलों की पुष्टि हुई है। इसके साथ ही अगर हम बीते दिन के पिछले 24 घंटे में ठीक हुए मरीजों की बात करें तो कुल अठारह मरीज ठीक हुए हैं और अब ठीक होने वाले मरीजों की संख्या बढ़कर दो लाख बहत्तर हजार चार सौ तीन पर पहुंच गई है। बिहार में रिकवरी दर में लगातार गिरावट देखने को मिल रही है। वहीं बिहार में वर्तमान समय में रिकवरी दर अट्ठासी दशमलव संतावन प्रतिशत पर पहुंच गई है, जो कि पिछले दिन के 24 घंटे में जारी किए गए रिपोर्ट के अनुसार एक दशमलव बाईस प्रतिशत कम है। इसके साथ ही अब बिहार में एक्टिव मरीजों की संख्या तैंतीस हजार चार सौ पैंसठ पर पहुंच गई है। ज्ञात हो जारी किए गए आंकड़े दो करोड़ पचास लाख पैंतालीस हजार दो सौ अस्सी सैंपल की जांच के बाद जारी किए गए हैं। वहीं बीते दिन के पिछले 24 घंटे में एक लाख चार सौ चार सैंपल की जांच की गई है। वहीं बिहार में कुल जान गंवाने वालों की संख्या की बात करें तो मामले सोलह सौ अट्ठासी पर पहुंच गए हैं। और वहीं अब हम अगर जिलेवार कोरोना प्रभावितों की संख्या की बात करें तो अररिया में छप्पन, अरवल संतानवे, औरंगाबाद एक सौ बेरासी, बांका अंठावन, बेगूसराय दो सौ संतावन, भागलपुर तीन सौ छियासी, भोजपुर एक सौ बयालीस, बक्सर उनतीस, दरभंगा छप्पन, गया पाँच सौ नब्बे, गोपालगंज एक सौ तिरपन, ईस्ट चंपारण एक सौ चौवालीस, जमुई सैंतीस, जहानाबाद एक सौ उनचालीस, कैमूर तिरपन, कटिहार छप्पन, खगड़िया इकतीस, किशनगंज सड़सठ, लखीसराय उनचास, मधेपुरा बिरानवे, मधुबनी छप्पन, मुंगेर एक सौ तिहत्तर, मुजफ्फरपुर तीन सौ तिरानवे, नालंदा एक सौ सत्रह, नवादा सौ, पटना तेरह सौ चौंसठ, पूर्णिया एक सौ सैंतीस, रोहतास एक सौ उनहत्तर, सहरसा एक सौ पंद्रह, समस्तीपुर एक सौ तीन, सारण दो सौ अड़तालीस, शेखपुरा बत्तीस, शिवहर उन्नीस, सीतामढ़ी उनचालीस, सिवान एक सौ सैंतालीस, सुपौल पचास, वैशाली एक सौ सत्रह, वहीं वेस्ट चंपारण में एक सौ इक्यावन मामलों की पुष्टि हुई है। इसके साथ ही बाकी ऐसे 48 संक्रमित हैं जो कि दूसरे राज्य के हैं, लेकिन इनका सैंपल बिहार के ही अलग अलग जिलों से कलेक्ट किया गया है। जानकारी के मुताबिक इधर कोरोना के कुछ ऐसे मामले सामने आए हैं जहां लोगों ने कोरोना का टेस्ट करवाया तो नेगेटिव पाए गए, लेकिन वास्तव में वो कोरोना पॉजिटिव थे। आपको बता दें कि इसके दो कारण हैं। पहला ये कि कोरोना के नए वेरिएंट सामने आए हैं और दूसरा कोरोना के टेस्टिंग का तरीका पुराना है। इसमें कोरोना नाक और मुंह से नहीं बल्कि ये सीधे आपके फेफड़ों पर अटैक करता है। कोरोना का ये वेरिएंट उनके लिए ज़्यादा नुकसानदायक होगा जो पान, बीड़ी, सिगरेट, शराब का इस्तेमाल करते हैं। कोरोना के मामले में बेशक बढ़त देखने को मिल रही है, लेकिन ध्यान रहे इससे बचने का एक ही उपाय है, सतर्कता और सजगता।
मास्क पहनिए। मास्क पहनने से कोरोना संक्रमण का खतरा 30 प्रतिशत कम हो जाता है और ज़रूरत ना हो तो बाहर निकलने से बचिए। साथ ही कोरोना मामले के मदद हेतु सभी जिलों के लिए अलग अलग हेल्पलाइन नंबर दिया जा रहा है, जो आपके स्क्रीन पर है। ज़रूरत पड़ने पर इन हेल्पलाइन नंबर पर संपर्क कर मदद प्राप्त कर सकते हैं। यह आपके लिए ट्वेंटी फोर सेवन उपलब्ध रहेगा। आज के लिए बस इतना ही। कोरोना की खबर से अपडेट रहने के लिए देखते रहें Bihari news. धन्यवाद।